55th Asia Bodybuilding and Physique Championship चल रही है नेपाल में जिसमें जीते अपनी कैटिगरी में अमित भुहियां अमित भुहियां ओडी सा को बलॉंग करते हैं बहुत रो रहे थे आप देखे तो इने ज़रा लाइक बाकी सारे अथलीट खुश थे यह मुस्कुरा रहे थे बड़ अमित रोते जा रहे थे और दूसरे हाथ पे बलाल खान चलाते हैं भारत माता की जै भारत माता की जै ऐसा क्यों आप दोनों अपनी कैटिगरी में गोल जीता और वही अनिल चौधरी बिलकुल मायूस थे आप इनके चहरे ज़रा देखिए डिससाटिसफाक्शन बिलकुल जहलग रहा है इनके चहरे पे क्यों यह डिससाटिसफाइट थे आईए जानने के लिए बहुत कुछ है स्टार्ट करते हैं पहली कैटिगरी से जहां पे हम मिलेंगे नरेंदर यादफ से नरेंद्र यादफ ने अपनी कैटेगरी में गोल जीता इन फक्य यhes चैंपमेंशिप का पहला गोल था और वह बहली इंडिया के खाते में गया नरेंद्र यादफ डैली के हैं एन ही इस अ जेसी काफी यंग है इस बिलोटवरेंटी और अ अराउं पंजाब को बिलॉंग करते हैं, बोडी बिल्डिग अलकिमिस्ट यानि एतिंदर जीत सिंग के स्टुडेंट हैं इनकी काटेगरी में थोड़ा हमें भी लगा कि ही अक्शली डिसर्व डिटर पोजिशन, इनको मिला सिल्वर मेडल अपनी काटेगरी में इनको सिल्वर मेडल मिला, इनके साथ जो कम्पीट करे थे वो भी आपको थोड़ा सा दिखा रहता हूं कौन कम्पीट कर रहे थे इनके चहरे पे उदासी या डिस्साटिस्फाक्शन बिलकुल एविडेंट था, लुक अट इट, he is just not happy इनके बिलकुल ऐसा अभी लग रहा है चहरा देखे कि अभी रो पड़ेंगे बस ये accept ही कर रहे हैं, and this guy, he's from Nepal, host country के हैं, इनको मिला gold बट अगर आप इनकी पूरी performance देखेंगे, जो आप चहाएंगे, तो मैं post कर दूँगा इड़ फील लाइक की अनिल's performance was far better, but then we are not a judge ना हम judgment पे अपना judgment पास करना चाते, and ये आपकी जानकारी के ले वो मैं आड़ कर रहा था now look at Sonu Janjo, Sonu Janjo भी top 5 में थे अपनी category में, in fact Sonu की category थी below 55, Sonu was in below 55, और सूरज एक और bodybuilder है, वो भी below 55 में थे, इसमें इनकी ranking रही 5th, he won 5th place, although इनकी भी ranking थोड़ी better सकती थी, but actually इनकी category बहुत tough थी, short height में इनमें तगड़े-तगड़े, Myanmar, Burma, Thailand के bodybuilders आए हुए थे, की जीतना थोड़ा मुश्पिल था, let's move to another category, this category is below 60, he is, इनका नाम में को clearly नहीं पता, because जो host है, वो जैसे bold रहते है, वो समस्तो आई ही नहीं रहा था कि क्या नाम है, otherwise I do think he is from South India, let's move to another one, Raju Khan, Raju Khan को आप आते हैं, इन्होंने अपनी category में जेता gold, up to 65 kgs category है इनकी, और I'm guessing that he is either from Rajasthan or from Uttar Pradesh, what an amazing physique, in fact, एक लासिक खेलेंगे ना, तो भी धमाका करेंगे ये, because his vacuum is amazing, इनकी overall physique, presentation, smile, posing quality, everything was just bang on, super quality, Raju Khan won, gold medal in his category of below 65 kgs, let's move to another one, इसके बाद category है, जिसमें इंडिया के दो-दो athletes थे, Amit Bhuyaan और Bilal Khan, दोनों ही उड़ी सा को बिलॉंग करते हैं, all right, so let's look at the posing of the posing king, Amit Bhuyaan, ये है Amit की final posing routine, obviously, Amit से हम काफी championship में मिल चुके हैं, Amit ने नरेश सूर्य क्लासिक खेला है, और बहुत साई championship खेली हैं, डेली में और हैदराबाद में भी, and he is a very, very refined bodybuilder, इनको हमने हरी-हर कोची classic में भी देखा था, जहां पे लोने best poser का award भी चीता था, he's a posing king, he's a dancing expert also, इसके अलावा इसी category में थे, Bilal Khan, sorry, Balal Khan, Balal Khan भी उडियसा को बिलाउं करते हैं, he's 34 years old, Amit भी actually senior athlete है पनी category के, which is up to 70 kgs, और Balal Khan भी काफी senior athlete है, Balal Khan काफी time बाद कमबाद कर रहे थे, इनसे भी हम पूरी में मिले थे, जब मैं पूरी गया था, Hari Harguchi Classic के लिए तब मैं इनसे मिला था, but right now he's looking just absolutely amazing, Imtko Di, 5th rank, लेकिन, I think he did deserve better also, सब के लिए तुम्हें नहीं बोलूँगा, but I think he, Anil, are two people, जिनकी ranking थोड़ी better हो सकती थी, but then who are we to pass our judgment, let's, right after this, let's also look at some of those winning moments, जहाँ पर Raju Khan या फिर Amit Bhunia, देखते हैं कि क्या reaction थोण का जीतने के बाद, so let's go, कज़ाओाओबने का थाँ मे हम थाँ उनाओब sucked out more झाँबने के अर चाँबने के लाँछ़, जैं क्याक पज़ाओबने का जाँप 5 सर्मे थाँख, पर्फेशोच व्चेछ़ सिवाबने के Лए अमित के winning moments बहुत खास थे अब खुद महसूस कर पाएंगे अभी तक उनको शायद एहसास ही नहीं हो रहा है कि वो क्या जीत गय है अपनी क्या डिगरी में गोल जीता उन्होंने पीछे से आके उनको भारत का जंडा दिया गया उन्होंने पकड़ लिया और जैसे ही जंडा उ उनका रोना चालू बार-बार हाथ जोड़ें बार-बार अपने emotions को control करें और आप देखना जब national anthem play होगी तो तो बिलकुल out of control emotions हम समत सकते हैं इस बात को हम काफी बार ऐसे athletes को देखते हैं bodybuilders को देखते हैं जब वो भारत का जंडा आपने कंदों पे लाते हैं पहनते हैं तो देर emotions are just absolutely out of control लुक अभी कितने excited थे trophy पकड़के उन्होंने सीधा उपर उठा दी फिर रलाइस के आरे trophy देल लेनी तो बाकिया तो फिर उन्होंने वापस जो गयस्ते उनके साथ पकड़ी आप बार-बार देखेंगे अब उनको मेडल पहनाना बाकिए अब जब मेडल पहनाएं और रोन इंडस्ट्री वाले सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिये और चैनल को सुब्स्क्राइब करना मन भूलिये विकूज अप-to-date information आपके सामने ला रहे हैं उसलिए बहुत महिनत लगती है stay tuned and keep watching कल दिखाएंगे आपको वीडियोज में तिन चल्दीला और दीपाशेव गिलो और बहुत सारे सीनेर अथलेट्स के सुलेट्स को